rano chidiya और टुन्नू चिड़ा दोनों पति पत्नी मजदूरी का काम करते थे। उनका एक बेटा था जिसका नाम कुक्कू था। कुक्कू अब स्कूल में दाखिला लेने जितना बड़ा हो गया था।
रानो जी, मैं चाहता हूँ कि हमारा बेटा पढ़ लिख कर एक बड़ा पक्षी बन जाए। वो कभी भी हमारी तरह ये मजदूरी का काम ना करे। इसीलिए मैं कुक्कू का दाखिला सबसे महंगे स्कूल में कराऊंगा।
आप एकदम सही कहते हैं, मेरी भी यही इच्छा है, हमारा बेटा भी काबिल पक्षी बन जाए।
रानो जी, आपकी ये इच्छा जरूर पूरी होगी। मैं कल ही कुक्कू को लेकर स्कूल जाऊंगा और उसका दाखिला करवा दूंगा।
ऐसे बातें करते करते वो दोनों अपने कामों में लग जाते हैं। अगले दिन टुन्नू चिड़ा कुक्कू को लेकर स्कूल जाता है और वहाँ के प्रिंसिपल से बात करता है।
साहब जी, मुझे अपने बेटे का दाखिला कराना है। देखिए, आपके बेटे का एडमिशन तो हो जाएगा, पर क्या आप इतने बड़े स्कूल का खर्चा उठा पाओगे? हाँ हाँ साहब जी, क्यों नहीं। मैं अपने बेटे की पढ़ाई का एक एक रुपया आपको समय पर दूंगा। आप बस मेरे बेटे का दाखिला कर लें। ठीक है, तो बारह हजार रुपये एडमिशन फीस के जमा करा दो और बाकी के छोटे मोटे काम कल आकर कर देना।
बारह हजार रुपये सुनकर तो टुन्नू चिड़ा एकदम चौंक जाता है, क्योंकि बारह हजार टुन्नू के लिए एक बड़ी रकम थी, क्योंकि उसके पास तो सिर्फ तीन हजार ही रुपये थे।
साहब जी, अभी मेरे पास ये तीन हजार रुपए हैं, आप ये रख लें, बाकी के रुपए मैं बाद में दे दूंगा। नहीं नहीं, पहले एडमिशन की फीस पूरी जमा करानी होगी, तभी आपके बच्चे का एडमिशन हो पाएगा।
बेचारा टुन्नू चिड़ा तो बहुत उदास मन से वहाँ से चुपचाप चला आता है। वो घर आकर अपनी पत्नी को सारी बातें बता देता है। टुन्नू जी, बारह हजार रुपये हम कहाँ से लाएंगे और फिर बाकी के भी तो खर्चे हैं, अब हम क्या करेंगे?
मैं अपने कुक्कू का दाखिला जरूर कराऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। मैं ज्यादा ज्यादा मेहनत करूंगा और जल्दी ही पैसे जमा कर लूंगा।
हाँ टुन्नू जी, हम दोनों कड़ी मेहनत करेंगे और अपने बेटे को जरूर पढ़ाएंगे। ऐसे बातें कर वे दोनों पति पत्नी काम के लिए घर से निकल पड़ते हैं। उन्हें दो तीन दिनों का काम मिल जाता है, परंतु उसके बाद उन्हें कई दिनों तक कोई काम नहीं मिलता। टुन्नू जी, बस ये थोड़े से रुपये ही जमा हुए हैं, इनसे क्या होगा और कहीं काम भी नहीं मिल रहा।
रानो जी, दूर के जंगल में मेरा एक दोस्त है, उसकी चूड़ी बनाने की फैक्ट्री है। मैं उसके पास जाता हूँ, वो मुझे काम पर जरूर रख लेगा।
आप जाएं और अपने दोस्त को सारी बातें बता दें, शायद वो आपको काम पर रख लेगा। फिर हमारे बेटे कुक्कू का दाखिला हो ही जाएगा। फिर टुन्नू चिड़ा अपने बचपन के दोस्त के जंगल चला जाता है और उसे अपनी सारी मजबूरी बता देता है।
दोस्त, मेरी कुछ मदद कर, मुझे काम की सख्त जरूरत है, कृपया मुझे कोई काम दे दे।
टुन्नू मेरे दोस्त, मैं तुझे काम पर तो रख लूंगा, परंतु रोज इतनी दूर आना जाना तू कर पाएगा?
हाँ हाँ मेरे दोस्त, मैं सब करूँगा, आखिर मेरे बेटे की जिंदगी का सवाल है। तुम बस मुझे काम बताओ, मुझे क्या करना है।
ठीक है टुन्नू, कल काम पर आ जाना और एक महीने की तनख्वाह छह हजार रुपए है। अपने दोस्त की ये बात सुनकर टुन्नू चिड़ा बहुत खुश होता है और उसके गले लग जाता है।
सच में दोस्त, तूने मुझे काम पर रखकर मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है, मैं तेरा शुक्रिया अदा कैसे करूं?
फिर खुशी से उड़ता हुआ टुन्नू चिड़ा वहाँ से अपने जंगल आ जाता है और अपनी पत्नी को सारी बातें बताता है। ये तो टुन्नू जी बहुत अच्छा हुआ जो आपके दोस्त ने आपको काम पर रख लिया।
रानो जी, एक महीने की तनख्वाह पूरे छह हजार रुपए है। अब हम अपने बेटे का दाखिला जल्दी ही करवा देंगे।
क्या मम्मा, अब मेरा नाम भी स्कूल में लिख जाएगा और मैं भी बाकी बच्चों की तरह स्कूल जाया करूँगा? हाँ मेरे प्यारे बेटे, अब आपका नाम भी स्कूल में लिख जाएगा, फिर आप भी स्कूल जाया करोगे। मम्मा मम्मा, उस स्कूल में मेरा दोस्त जग्गू भी पढ़ता है, मैं तो उसी के साथ स्कूल जाया करूँगा।
हाँ कुकू बेटे, आप अपने दोस्त जग्गू के साथ ही स्कूल जाया करना और मन लगाकर पढ़ाई करना।
ऐसे बातें कर वे तीनों भोजन खाकर सो जाते हैं। सुबह को टुन्नू चिड़ा जल्दी उठकर अपने काम पर निकल जाता है। टुन्नू का दोस्त उसे काम के बारे में सब समझा देता है। ये इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, यहाँ बहुत ध्यान से काम करना होता है। जरा सी लापरवाही होने से पंख भी कट सकते हैं, इसलिए पूरे ध्यान से काम करना होगा। ऐसे ही टुन्नू चिड़ा वहाँ काम करने लगता है। एक दिन टुन्नू काम करते करते अपने बेटे की पढ़ाई के बारे में सोच रहा था कि तभी उसके साथ एक हादसा हो जाता है और उसके दोनों पंख कट जाते हैं। टुन्नू जी, मैं आपकी जगह पर काम करने जाती हूँ, आप अपना और बेटे कुक्कू का ध्यान रखना। ऐसे बातें कर rano chidiya टुन्नू के दोस्त की फैक्ट्री में काम करने चली जाती है। वो पूरे ध्यान से काम करती है।
मालिक जी, मुझे अपने बेटे का दाखिला करवाने जाना है, तो क्या थोड़े रुपये मिल सकते हैं? हाँ रानो, क्यों नहीं, मैं अभी आपको रुपये दे देता हूँ। फिर मालिक कबूतर रानो को रुपये दे देता है और रानो चिड़िया रुपये लेकर अपने जंगल को आने लगती है कि तभी उसकी नजर एक सूखे पेड़ पर पड़ती है जो कि बहुत कमजोर था। अरे, ये पेड़ कितना सूखा हुआ है, लगता है इसे कोई पानी नहीं देता, पर कोई बात नहीं, अब मैं जाते जाते इसे पानी दे जाती हूँ। Tuni chidiya ऐसे सोचकर पानी लेने वहाँ से जाने ही वाली थी कि तभी वो पेड़ बोल पड़ता है।
नहीं, मेरे लिए पानी मत लाओ, मैं पानी नहीं पीता।
लेकिन पेड़ जी, आप पानी नहीं पीते तो फिर जिंदा कैसे रहते हो?
मैं रुपये पाकर जिंदा रहता हूँ। तुम्हारे पास जो रुपये हैं वो कृपया मुझे दे दो, वरना मैं कुछ ही देर में समाप्त हो जाऊंगा।
पेड़ की ये बात सुनकर चिड़िया सोच में पड़ जाती है। इन रुपयों से तो मेरे बेटे का दाखिला होना है, मगर मैंने इस पेड़ को पैसे नहीं दिए तो ये मर जाएगा। अब मैं क्या करूं?
क्या सोच रही हो चिड़िया? जल्दी से मुझे अपने रुपये दे दो, वरना मैं हमेशा के लिए ही समाप्त हो जाऊंगा।
नहीं पेड़ जी, आप ये सारे रुपये ले लें, मैं अपने बेटे के लिए रुपयों का इंतजाम कहीं और से कर लूंगी। चिड़िया की ये बात सुनकर पेड़ बहुत खुश होता है और अपने जादू से एकदम हरा भरा और मजबूत बन जाता है। अरे ये क्या हुआ? अभी तो आप एकदम सूखे और कमजोर थे, फिर अचानक से हरे भरे कैसे हो गए?
मैं एक जादुई पेड़ हूँ। मैं तो तुम्हें बस परख रहा था कि तुम कितने नेक दिल की चिड़िया हो और तुम सच में ही बहुत दयालु पक्षी हो।
पेड़ जी, अब मैं चलती हूँ, मेरा पति और मेरा बेटा मेरा इंतजार कर रहे होंगे।
नहीं नहीं, जरा रुको, मैं तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ।
पेड़ के ऐसा कहते ही उसके ऊपर ढेर सारी सोने की चूड़ियाँ लग जाती हैं, जिन्हें देखकर Tuni chidiya बहुत खुश होती है।
ये सोने की चूड़ियाँ आपके लिए हैं। मुझे तुम्हारी घर गृहस्थी के बारे में सब पता चल गया। आप इन चूड़ियों को बेचकर अपने बेटे को पढ़ा लिखा सकती हो।
पेड़ जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो मुझे आपने ये सोने की चूड़ियाँ दी। अब मैं अपने बेटे को इन्हें बेचकर खूब पढ़ाऊंगी। फिर रानो वो सोने की चूड़ियाँ लेकर वहाँ से चली जाती है और अपने बेटे का एडमिशन उसी स्कूल में करवा देती है और वह परिवार खुशी खुशी रहने लगता है। तो प्यारे दोस्तों, हमें इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हमारे द्वारा की गई अच्छाई हमेशा हमारे काम आती है।
ये कहानी एक जालिम कौवे की है। जालिम कौवा बहुत निर्दयी था। वो कमजोर पक्षियों को डराकर उनका सारा कीमती सामान छीन लेता।
कमजोर पक्षी, ये बैग छोड़कर भाग जा, वरना तेरे दोनों पंख काट दूंगा। ना ना कौवे जी, मेरे पंख मत काटना, मैं जाता हूँ।
कालू के पास छुरी देखकर वो अकेला अनजान पक्षी सारा सामान छोड़कर भाग जाता है।
क्या होगा इस बैग में, घर जाकर देखता हूँ।
फिर कालू कौवा वो बैग लेकर अपने घर चला जाता है।
अरे वाह वाह, कितने सारे रुपए हैं इस बैग में। अब एक महीने के खर्चे की कोई चिंता नहीं।
कालू कौवा तो इतने सारे रुपए देखकर बहुत खुश हो रहा था कि तभी उसका दोस्त बिल्लू वहां आता है। कालू जल्दी से वो रुपयों का बैग छिपा लेता है। कालू दोस्त, मुझसे क्या छिपा रहे हो, जरा दिखाओ।
कुछ भी तो नहीं है बिल्लू, भला मैं तुमसे क्या छिपाऊंगा।
बिल्लू वो रुपयों से भरा बैग कालू से छीन कर देख लेता है। अरे कालू, तेरे पास इतने सारे रुपए कहाँ से आए? लगता है कहीं से बड़ी चोरी की है।
नहीं नहीं दोस्त, मैंने रुपए चोरी नहीं किए, बल्कि मैंने तो मेहनत से कमाए हैं।
झूठ मत बोल कालू, तूने कभी मेहनत की है जो अब करेगा? सच सच बता, ये रुपये कहाँ से चोरी किए हैं? फिर कालू कौवा अपने दोस्त को सारी बातें बता देता है कि उसने कैसे अनजान पक्षी को धमका कर ये रुपये छीन लिए।
बिल्लू मेरे दोस्त, तू मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, इसीलिए मैंने तुझको बता दिया, पर तू मेरे बारे में किसी को भी मत बताना।
ठीक है कालू, मैं किसी से नहीं कहूँगा, और वैसे भी मैं कौन सा तेरे जंगल के पक्षियों से बातें करता हूँ। इस तरह से कालू कौवा अपने पड़ोसियों के सामने अच्छे बनने का नाटक करता और किसी को भी नहीं पता था कि वो कितना जालिम था।
कालू कौवे, तू कितना अच्छा कमा लेता है, ऊपर से घर का काम भी खुद ही करता है। कोई अच्छी सी कौवी देखकर शादी क्यों नहीं कर लेता?
हाँ कालू, अब कब तक तुम घर के काम करोगे, शादी कर क्यों नहीं लेते?
ये दोनों ठीक कहते हैं, मुझे अब शादी कर लेनी चाहिए। इनसे ही शादी कराने की बातें करता हूँ। कालू लगता है शादी के सपनों में खो गया, जो इतनी गहराई से सोच रहा है। हाँ मिट्ठू तोते, मैं सोच रहा हूँ कि कोई अच्छे से कौवे मिल जाए तो शादी कर लूँ। अगर आपकी पहचान में कोई हो तो मेरी शादी करा दो।
हाँ कालू, तू चिंता मत कर, मैं एक चंपा कौवी को जानता हूँ, तेरी शादी उससे करा दूंगा। फिर कुछ समय बाद कालू की शादी चंपा कौवी से हो जाती है। कालू कुछ दिनों तक तो अच्छे बनने का नाटक कर लेता है, परंतु अब धीरे धीरे कालू की सच्चाई चंपा कौवी के सामने आने लगती है।
कालू जी के ऑफिस बैग में ये चाकू क्या कर रहा है? मैं उन्हीं से जाकर पूछती हूँ। पति जी, आपके बैग में ये चाकू कहाँ से आया? मैंने कितनी बार कहा है मेरे सामान को मत छुआ करो, लेकिन तेरे समझ में कुछ नहीं आता। इधर दो मेरा चाकू। पति जी, मैं तो बस आपका बैग साफ कर रही थी, मुझे ये चाकू मिल गया तो इसमें मेरी क्या गलती? हाँ तो घर में जितना काम है उतना ही करो, फालतू बातों पर ध्यान मत दो।
ऐसे कहकर kalu kauwa चाकू लेकर घर से बाहर चला जाता है और देर रात को घर आता है तो उसके चाकू से खून लगा था। खून देखकर तो चंपा कौवी बहुत डर जाती है।
इस चाकू पर खून कहाँ से आया? मुझे तो कुछ ठीक नहीं लगता। मैं सुबह ही कबूतर भैया से बात करूंगी।
ऐसे सोचकर चंपा कौवी अपने घोंसले में सो जाती है। वो अगली सुबह कालू के घर से जाने का इंतजार करती है, परंतु kalu kauwa तो घर से बाहर नहीं जाता।
पति जी, आज आप काम पर नहीं जा रहे? नहीं, आज मैं काम पर नहीं जाऊंगा। मैंने काम से छुट्टी ले ली है। मैं अपने दोस्त के साथ कहीं बाहर जा रहा हूँ।
फिर थोड़ी देर बाद कालू कौवे का दोस्त उसे बुलाने के लिए आ जाता है और कालू उसके साथ चला जाता है। वो थोड़ी दूरी पर पहुँचे ही थे कि तभी कालू कौवे को याद आता है।
दोस्त, मैं अपना चाकू तो घर ही भूल आया, अब क्या करूं?
करना क्या है, घर वापस जाओ और चाकू को लेकर आओ, उसके बिना तो हमसे चूहा भी नहीं डरेगा।
ठीक है दोस्त, तुम यहीं रुको, मैं तेजी से उड़ता हुआ घर जाता हूँ और चाकू लेकर आता हूँ।
ऐसा कहकर kalu kauwa घर वापस चला जाता है, परंतु घर पर तो उसे चंपा कौवी नहीं मिलती, जो कि कबूतर के घर पर गई हुई थी।
ये चंपा कहाँ चली गई? कबूतर के घर देखता हूँ, शायद वहीं पर गई होगी।
फिर kalu kauwa चंपा को देखने कबूतर के घर चला जाता है और चुपके से उन दोनों की बातें सुनता है।
कबूतर भैया, मुझे तो ये कालू कुछ ठीक नहीं लगता।
जैसा आपने मुझे शादी से पहले बताया था वैसा तो कहीं से भी नहीं है।
चंपा कौवी, कालू इस जंगल में काफी समय से रह रहा है और अभी तक मैंने उसके बारे में ऐसी कोई बात नहीं सुनी। अगर आपको कुछ पता चला है तो मुझे बताएं। चंपा कुछ बोलती उससे पहले ही कालू कौवा वहां चला जाता है और उससे कहता है,
अरे चंपा जी, आप यहाँ आ गई और मैं आपको पूरे जंगल में ढूंढ रहा था।
चंपा कौवी तो कालू को देखकर बहुत डर जाती है और चुप हो जाती है।
पति जी, आप तो अपने दोस्त के साथ बाहर गए थे, फिर यहाँ कैसे? वो मेरे दोस्त को कुछ जरूरी काम करना था, इसीलिए हम दोनों को वापस आना पड़ा। अब घर चलो, मुझे भूख लगी है।
हाँ हाँ चंपा कौवी, अब घर जाओ और कालू कौवे को भोजन खिलाओ। फिर वह दोनों अपने घर चले जाते हैं। चंपा कौवी तो कालू के लिए भोजन लाती है, परंतु कालू तो मन ही मन सोच में पड़ा था।
अगर मैं आज समय पर ना पहुंचता तो न जाने ये चंपा मेरे बारे में क्या कहती। मुझे इसका कोई इंतजाम करना होगा। पति जी, आपके दोस्त को क्या जरूरी काम था जो रास्ते में से लौटना पड़ा? हाँ हाँ चंपा जी, मैं आपको अभी बताता हूँ। पहले आप जरा मेरा ऑफिस ले जाने वाला बैग तो लाओ, मुझे आपको कुछ दिखाना है।
फिर चंपा कौवी वो बैग कालू कौवे को दे देती है।
चंपा, तुम हमेशा ही मुझसे ये पूछती रहती थी ना कि मैं इस बैग में चाकू क्यों रखता हूँ, तो आज तुम्हें मैं बता ही देता हूँ।
ऐसे कहकर कालू कौवा अपने बैग से चाकू निकाल लेता है।
मैंने इस चाकू से न जाने कितने पक्षियों के पंख काटे और कईयों को तो मार भी डाला। मुझे आप पर पहले से ही शक था कि आप कोई गलत काम करते हो, पर आज आपके मुंह से सच सुन भी लिया। आप बहुत बुरे हो। अच्छा है, बहुत अच्छा है जो तुम्हें सच पता चल गया कि मैं बहुत बुरा हूँ। अब ये जानकर खुशी खुशी से मरने के लिए तैयार हो जाओ। नहीं नहीं, आप मुझे नहीं मार सकते, मैं आपकी पत्नी हूँ। मारना तो पड़ेगा ही। मेरे जाते ही उस कबूतर के घर क्यों गई मेरा सच बताने के लिए?
फिर कालू कौवा अपनी पत्नी को चाकू मारने ही वाला था कि तभी कबूतर पुलिस वालों के साथ वहां आ जाता है। पकड़ लो इस कालू कौवे को, पकड़ लो, यही वो दुष्ट है जिसे आप ढूंढ रहे थे। कालू तो पुलिस को देखकर हैरान रह जाता है। पुलिस कालू से चाकू छीन लेती है और उसे गिरफ्तार कर लेती है।
अरे मैंने क्या किया है जो आप मुझे जेल ले जा रहे हो?
चुप कर जा कालू कौवे, मुझे तेरे बारे में सब पता चल गया। तू अब तक अच्छे बनने का नाटक कर रहा था, पर अब जा जेल में। फिर पुलिस कालू कौवे को अपने साथ ले जाती है और जेल में बंद कर देती है।
कबूतर भैया, आपको कैसे पता चला कि कालू बुरे काम करता है?
आपके घर से जाते ही पुलिस मेरे घर आई। उन्होंने ही मुझे कालू की सच्चाई बताई और मैं समझ गया कि आपकी जान को खतरा है, तो मैं तेजी से उड़ते हुए यहाँ आया।
कबूतर भैया, अगर आज आप समय पर ना आते तो वो जालिम कालू मुझे मार ही देता।